वीडियो लाइक ज़रूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज़ ये वाला free telegram channel ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है वैभव और आप लोग देख रहे हैं UPPSC best online coaching YouTube channel को। दोस्तों, यहाँ पर हम लोगों ने एक टास्क स्टार्ट किया था जिसमें हम 5000 क्वेश्चंस को कवर अप कर रहे हैं। अब इसमें जो हमारा अभी चल रहा है, इसमें हम ज्योग्राफी के 900 900 क्वेश्चन कवर अप कर रहे हैं जो कि आपके बेसिक एनसीईआरटी के हैं। सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, हर एक क्वेश्चन को लगाइए, एनसीईआरटी पूरी आपकी इसी की हेल्प से फिनिश हो जाएगी। सो आइए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज के अपने इस वीडियो को। दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज के अपने इस वीडियो को। आज का पहला जो क्वेश्चन है, इसमें आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से गलत विकल्प का आप चयन करें। पहला है यहाँ पर कि 21 जून को दक्षिणी गोलार्ध सूर्य की तरफ झुका होता है। दूसरा है 21 जून को सूर्य की किरणें सीधे कर्क रेखा पर पड़ती हैं। तीसरा है 21 जून को सबसे लंबा दिन तथा सबसे छोटी रात होती है, या फिर इनमें से कोई नहीं। कौन सा यहाँ पर इनकरेक्ट है, ये आपको चूज करना है। सो, इस क्वेश्चन की बात करें तो इसमें देखिए गलत विकल्प कौन सा होगा। गलत विकल्प होगा पहला वाला। क्यों? क्योंकि 21 जून को यहाँ पर दिया हुआ है कि दक्षिणी गोलार्ध जो है वो सूर्य की तरफ झुका होता है, जबकि अगर आप इंडिया की ही बात कर लो तो अगर ये यहाँ पर सन है, ठीक है, तो हमारे यहाँ इक्कीस जून का क्या होती है, बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, और भारत क्या है, उत्तरी गोलार्ध में बसा हुआ है, ठीक है, ये यहाँ पर कहीं इंडिया है उत्तरी गोलार्ध में। अब यहाँ पर देखिए ये क्या होगा, सूर्य की तरफ झुका होगा, तब यहाँ पर सूर्य की जो किरणें हैं वो कम दूरी उनको तय करना पड़ेगा, इस वजह से उत्तरी गोलार्ध में क्या होगा, ज़्यादा गर्मी होगी, और जो ये कर्क रेखा है वो क्या होगी, इसके सामने होगी, ठीक है, लाइन ऑफ कैंसर, ना कि कैप्रिकॉन और ना ही ये दक्षिणी गोलार्ध। तो इस तरीके से पहला जो यहाँ पर स्टेटमेंट है ये यहाँ पर इनकरेक्ट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव ऑन करते हैं। अगले क्वेश्चन की यहाँ पर हम बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन में जो आपको यहाँ पर दिया हुआ है, इसमें आपसे पूछा गया है कि डैश को दक्षिण ध्रुव के, तो आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन को देखें। इससे पहले कुछ एक इन्फॉर्मेशन है आप लोगों के लिए जो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग उत्तर प्रदेश पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, आप आरओ की तैयारी करना चाहते हैं, बीईओ की तैयारी करना चाहते हैं, इन तीनों एग्जाम की अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो study for civil services के कोर्सेज को आप ज्वाइन कर सकते हैं कंप्लीट तैयारी के लिए। ये वन स्टॉप डेस्टिनेशन है, यहाँ पर आपको सब कुछ मिलेगा, जिसमें स्टडी मटेरियल रहेगा, टेस्ट सीरीज रहेंगी, पेड क्विज रहेंगी, सब कुछ आपको एक ही जगह पर मिलेगा और ये सब कुछ सफिशिएंट होगा आपके एग्जाम को क्रैक करने के लिए, एग्जाम को निकालने के लिए। लेटेस्ट ग्रुप स्टार्ट हो चुके हैं और उन ग्रुप में आपको एडमिशन लेने के लिए सिंपली जो ये नंबर मैं आपकी स्क्रीन पर लिख रहा हूँ, इन नंबर्स पर आप कॉल कर सकते हैं। Eight five six four eight eight zero five three zero इस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा nine six nine six zero six six zero eight nine इस नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, या फिर आप seven five two three eight six double four double five इन तीनों में से किसी भी नंबर पर कॉल करके आप हमसे संपर्क कर सकते हैं और ये लेटेस्ट ग्रुप जो है इसमें आप एडमिशन ले सकते हैं।
सूर्य की ओर झुके होने के कारण मकर रेखा पर सूर्य की किरणें सीधी पड़ती हैं। निम्नलिखित में से किस देश में क्रिसमस ग्रीष्म ऋतुओं में मनाया जाता है? ये आपको बताने दो यहाँ पर क्वेश्चन है। पहला है तो यहाँ पर दे रखा है कि कौन सी डेट की बात करें, कौन से मंथ की बात कर रहे हैं, जब दक्षिणी ध्रुव के सूर्य की ओर झुके होने के कारण मकर रेखा जो होती है उस पर सूर्य की किरणें सीधी पड़ती हैं। सो ऐसा कब होगा? जब पृथ्वी कुछ इस तरीके से हो, ठीक है, और यहाँ पर ये सूर्य हो, मतलब ये जो आपका दक्षिणी गोलार्ध है ये सूर्य के सामने पड़े, ठीक है, तब यहाँ पर ये जो आपकी लाइन ऑफ कैप्रिकॉन है ये क्या होगा, सूरज के सामने पड़ेगी। तो यहाँ पर ये वाली सिचुएशन कब होती है? ये होती है आपकी ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर को, यानी कि 22 दिसंबर, ठीक है। अब 22 दिसंबर से रिलेटेड हमारे पास दो विकल्प हैं। दूसरा यहाँ पर पूछा गया है कि ऐसा मतलब किस देश में होता है जहाँ पर क्रिसमस जो है वो ग्रीष्म ऋतु में मनाया जाए। अब देखिए यहाँ पर कौन सा देश होगा, अगर हम बात करें ब्राज़ील की या फिर ऑस्ट्रेलिया की, तो ऑस्ट्रेलिया ब्राज़ील में से कोई एक हो सकता है, ठीक है, बट जो सही आंसर आएगा वो क्या आएगा आपका यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। तो ऑप्शन सी जो है वो यहाँ पर सही होगा। ऑस्ट्रेलिया में ग्रीष्म ऋतु में क्रिसमस का पर्व मनाया जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव ऑन करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से किन तिथियों पर सूर्य की किरणें विषुवत वृत्त पर सीधी पड़ती हैं, ठीक है, यानी कि इक्वेटर पर जो है वो सीधी पड़ती है कौन कौन सी डेट में। सो ये दो डेट हैं, एक है आपकी 21 मार्च और दूसरी है आपकी 23 सितंबर। इन दोनों डेट पर सूरज की जो किरणें होती हैं वो इक्वेटर पर सीधी पड़ती हैं और इस सिचुएशन में कोई भी ध्रुव सूर्य की ओर नहीं झुका हुआ होता है और दिन और रात क्या होते हैं, बराबर होते हैं, और इसी को बोला जाता है इक्विनॉक्स, ठीक है। क्या बोला जाता है? इक्विनॉक्स, याद रखिएगा, या फिर विभव बोला जाता है। तो 21 मार्च और 23 सितंबर ये हमारा यहाँ पर सही आंसर होगा। सो ऑप्शन बी जो है वो यहाँ पर सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव ऑन करते हैं। अगले क्वेश्चन में यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा ध्रुव विश्वत पर, विश्व विध्रुव पर सूर्य की ओर झुका हुआ होता है और विध्रुव पर पूरी पृथ्वी डैश को अनुभव करती है। एक ही क्वेश्चन में आपसे दो क्वेश्चन पूछे गए। सो अगर हम बात करते हैं 21 मार्च की या फिर 23 सितंबर की, तो इन दोनों ही डेट्स पर सूर्य की किरणें क्या होती हैं, विषुवत वृत्त पर सीधी रेखा में पड़ती हैं, ठीक है, या फिर सीधी रेखा कहें या फिर सीधी दिशा में पड़ती हैं। और इस अवस्था में कोई भी ध्रुव जो है वो सूर्य की ओर नहीं झुका हुआ होता है, जैसा अभी हमने देखा था दिन और रात दोनों बराबर होते हैं। तो इसीलिए यहाँ पर क्या होगा, इसको इक्विनॉक्स भी बोला जाता है, ठीक है। तो सही आंसर क्या आएगा यहाँ पर, सही आंसर आएगा आपका ऑप्शन डी, यानी कि इनमें से कोई नहीं, क्योंकि यहाँ पर क्या बोला गया है, दक्षिणी ध्रुव और समान दिन और समान रातें।
उत्तरी ध्रुव और लंबे दिन और लंबी रातें, तो ये तीनों ही यहाँ पर इनकरेक्ट हैं। ऑप्शन डी जो होगा कि इनमें से कोई नहीं, ये हमारा यहाँ पर सही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव ऑन करते हैं। अच्छा, आगे चलने से पहले एक छोटा सा पॉइंट यहाँ पर और आपको समझा दूं कि इक्विनॉक्सेस की बात चल रही थी यहाँ पर, और ये कह रहा था कि कौन सा ध्रुव जो है वो झुका होगा। इक्विनॉक्सेस पर ध्रुव नहीं झुके होते हैं, हम ऑलरेडी देख चुके हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे अब हम मूव ऑन करते हैं, question number thirty five. Question number thirty five में यहाँ पर आपको दो स्टेटमेंट दे रखे हैं, आपको गलत विकल्प जो है उसका चयन करना है, ठीक है। पहला यहाँ पर दे रखा है कि 23 सितंबर को उत्तरी गोलार्ध में शरद ऋतु होती है, जबकि दक्षिणी गोलार्ध में वसंत ऋतु होती है। कब? 23 सितंबर को। दूसरा दिया हुआ है कि 21 मार्च को उत्तरी गोलार्ध में वसंत ऋतु होती है, जबकि दक्षिणी गोलार्ध में शरद ऋतु होती है। तो देखिए, अगर हम बात कर रहे हैं किसकी, 23 सितंबर की, 23 सितंबर, तो 23 सितंबर को उत्तरी गोलार्ध में शरद ऋतु होती है, ठीक है, जबकि दक्षिणी गोलार्ध की बात करें तो उसमें क्या होती है, वसंत ऋतु। ये स्टेटमेंट हमारा यहाँ पर सही है। 21 मार्च की बात करें तो 21 मार्च को उत्तरी गोलार्ध में वसंत ऋतु होती है, जबकि दक्षिणी गोलार्ध में शरद ऋतु होती है। तो दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पर सही हैं। तो यहाँ पर आपसे पूछा क्या गया है कि गलत विकल्प आप चुनिए, तो ना तो पहला ऑप्शन होगा, ना दूसरा, ना ही तीसरा। आंसर क्या होगा हमारा, इनमें से कोई नहीं, ऑप्शन डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव ऑन करते हैं, क्वेश्चन नंबर 36। इसमें भी आपको यहाँ पर स्टेटमेंट दिए हुए हैं और इसमें थीमेटिक जो मानचित्र है उसकी श्रेणी में कौन सा नहीं आता है, ये आपको यहाँ पर बताना है। चलिए तो सबसे पहले तो ये क्वेश्चन देख लेते हैं कि निम्नलिखित में से किस प्रकार का मानचित्र जो है वो थीमेटिक मानचित्र की श्रेणी में नहीं आता है। अब यहाँ पर पहला दे रखा है सड़क मानचित्र, दूसरा वर्षा मानचित्र, तीसरा वन और उद्योगों आदि के वितरण दर्शाने वाला मानचित्र, और उसके बाद इनमें से कोई नहीं। तो देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें थीमेटिक मानचित्र की, तो ये इस तरीके का मैप है जो बहुत सारी विशेष स्पेशल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है, जिसमें सड़क मानचित्र हो गया, वर्षा का मानचित्र हो गया, उद्योगों आदि के वितरण को दर्शाने वाला मानचित्र हो गया। यही है आपका थीमेटिक। थीमेटिक को अगर थोड़ा सा ब्रेक करोगे आप तो थीम पर बेस्ड कोई मैप, ठीक है, तो थीम वो सड़क मैपिंग हो सकती है, वो रेन मैपिंग हो सकती है, या फिर वो वन और उद्योगों की मैपिंग, इस तरीके से, ठीक है। तो आंसर क्या आएगा आपका, ऑप्शन डी, यानी कि इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि क्वेश्चन नंबर 37 की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 37 में आपसे यहाँ पर बात हो रही है दो और अलग-अलग तरीके के मानचित्र की। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प उच्चावच मानचित्र की श्रेणी में नहीं आता है? क्या उच्चावच मानचित्र को ही राजनीतिक मानचित्र कहा जाता है? ठीक है, यहाँ पर रिलीफ मैप्स की बात हो रही है और कहा जा रहा है कि भैया रिलीफ मैप जो हैं वही पॉलिटिकल मैप्स होते हैं क्या? ठीक है, तो भैया एक चीज़ तो आप याद रख लो कि रिलीफ मैप अलग होते हैं और पॉलिटिकल मैप अलग होते हैं। तो नहीं वाला जो होगा वही हमारा आंसर होगा। अब ये दो बचे हमारे पास, ठीक है, ऑप्शन सी और ऑप्शन डी।
तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन सी जो है वो सही आएगा, ठीक है। जब हम बात करते हैं भौतिक मानचित्र की, तो पृथ्वी की जो प्राकृतिक आकृतियाँ हैं, जिसमें हम माउंटेन्स की बात करें, हम प्लेट्यू की बात करें, हम मैदानी नदियों की बात करें, महासागरों की बात करें, तो इनको जो दर्शाएगा उस तरीके का मैप जो होगा वो आपका भौतिक उच्चावच या फिर फिजिकल मैप उसको बोला जाता है। जबकि पॉलिटिकल मैप की बात करें तो पॉलिटिकल मैप क्या शो करेगा, जो सिटीज़ हैं, जो गांव हैं, या फिर दुनिया के अलग-अलग देश और उनके राज्य, उनकी सीमाएं, इन सबको दर्शाएगा। That is called political map, ठीक है। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा, ऑप्शन सी। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 38। इसमें आपको यहाँ पर दो स्टेटमेंट दिए हुए हैं। पहला स्टेटमेंट है कि चार मुख्य दिशाओं उत्तर, दक्षिण, पूरब एवं पश्चिम को प्रधान द्विविधु द्विगदु कहा जाता है, मतलब कार्डियल पॉइंट्स बोला जाता है। और हम इन चार मुख्य दिशाओं उत्तर, दक्षिण एवं पूरब, पश्चिम की सहायता से किसी भी स्थान का सटीक रूप से पता लगा सकते हैं। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर जो इनकरेक्ट स्टेटमेंट है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट को आपको यहाँ पर चूज करना है। सेकंड स्टेटमेंट जैसे ही आप पढ़ रहे होगे आपको यहाँ पर ये समझ में आ रहा होगा कि ये जो सेकंड स्टेटमेंट है इसमें बोला गया है कि चार जो मेन दिशाएं हैं उत्तर, दक्षिण, पूरब, पश्चिम, इनकी सहायता से जो है सटीक रूप से पता लगाया जा सकता है किसी भी जगह का, ठीक है। तो ये जो स्टेटमेंट है यहाँ पर, ये स्टेटमेंट कैसा है आपका, गलत है, ठीक है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। तो आंसर हमारा क्या आएगा, ऑप्शन बी, यानी कि केवल दो जो है वो यहाँ पर है गलत, ठीक है। पहला स्टेटमेंट जो है कि चार मुख्य दिशाओं उत्तर, दक्षिण, पूरब, पश्चिम को प्रधान दिग्दु या फिर कार्डियल को पॉइंट्स भी बोला जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पर सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव ऑन करते हैं। Question number thirty nine. Thirty nine number का जो क्वेश्चन है इसमें आपको इनकरेक्ट जो ऑप्शन है उसको चूज करना है। पहला यहाँ पर स्टेटमेंट दिया हुआ है कि ये जो आप देख रहे हो ना कि दिक सूचक, दिक सूचक एक उपकरण होता है जिसका उपयोग चार मध्यवर्ती दिशाओं का पता लगाने के लिए किया जाता है। दूसरा है हम दिक सूचक की सहायता से किसी स्थान की दिशा का पता लगा सकते हैं। तीसरा है दिक सूचक की चुंबकीय सुई की दिशा जो है वो हमेशा दक्ष, उत्तर दक्षिण दिशा में होती है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट है वो आपको चूज करना है। ऑप्शन ए यहाँ पर सही होगा, क्योंकि अगर हम बात कर रहे हैं किसकी, दिक सूचक की, तो ये मतलब किसी स्थान की दिशा का पता लगा सकते हैं इसकी हेल्प से, और ये एक ऐसा उपकरण होता है जिसका उपयोग मुख्य दिशाओं का पता लगाने के लिए किया जाता है, ठीक है। और इसके अंदर सुई होती है वो उत्तर से दक्षिण दिशा में रहती है। तो यहाँ पर हमारा पहला जो स्टेटमेंट है वो यहाँ पर इनकरेक्ट होगा, क्योंकि इसमें बोला गया है कि ये एक ऐसा उपकरण है जिसका उपयोग चार मध्यवर्ती दिशाओं का पता लगाने के लिए किया जाता है, जबकि ये चार मुख्य दिशाओं का पता लगाने के लिए किया जाता है, ठीक है।
चलिए, सो आज के आखिरी क्वेश्चन पे हम आ चुके हैं। लास्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आपको स्टेटमेंट ये दिए हुए हैं और इन स्टेटमेंट में आपको बताना है कि गलत विकल्प जो है वो कौन सा है। ठीक है, सो सबसे पहले यहाँ पर देखें, पहला जो स्टेटमेंट है इसमें आपसे पूछा गया है, मतलब आपको बताना है कि जब एक आ, कच्चे आरेख को बिना पैमाने की सहायता से खींचा जाता है तब इसे रेखाचित्र मानचित्र कहते हैं। दूसरा स्टेटमेंट है कि एक छोटे क्षेत्र का बड़े पैमाने पर खींचा गया रेखाचित्र जो होता है वो खाका कहलाता है। तीसरा है कि मानचित्र के तीन घटक होते हैं, दूरी, दिशा और प्रतीक। और चौथा है कि इनमें से कोई नहीं। तो स्टेटमेंट अगर हम बात करें कौन सा गलत, तो भैया कोई भी स्टेटमेंट गलत नहीं है, ये तीनों ही स्टेटमेंट यहाँ पर एकदम करेक्ट है।